Hey English learners, welcome back to Exam Gurukul. तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सीखते हैं Conditional Sentences, जो grammar का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। सबसे पहले देखिए टाइप्स ऑफ Conditional Sentences। ये टोटल है फोर टाइप्स के। तो सबसे पहले कौन सा आता है? ज़ीरो Conditional Sentences, फिर first conditional, second conditional sentences and last में थर्ड Conditional Sentences. क्लियर? लेकिन उससे पहले हमें ये समझना होगा ये कंडीशनल सेंटेंस है क्या। चलिए इसको भी समझते हैं। अब नाम देखिए इसका ध्यान से, कंडीशनल यानी कि कोई कंडीशन है इस सेंटेंस में। अब जैसे अगर तुम पढ़ाई करते तो एग्ज़ाम में पास हो गए होते, पर तुमने मेहनत की नहीं। अगर तुमने आइसक्रीम नहीं खाई होती तो बीमार नहीं पड़ते। अब गर्म पानी में हाथ दोगे तो हाथ तो जलेगा ही। जब तक ट्रेन नहीं आती तब तक कोई बुक पढ़ लो। अगर मेरी लॉटरी लग गई होती तो मैंने घर खरीद लिया होता या घर खरीद लेता। तो कोई एक कंडीशन है और उसके बाद हमें रिजल्ट दिख रहा है, यानी कि कंडीशनल सेंटेंस दो पार्ट में बन जाता है, यानी दो क्लॉजेस से जुड़ा होगा। पहला पार्ट दिखाएगा कंडीशन और दूसरा पार्ट दिखाएगा रिजल्ट। कई बार ऐसा हो सकता है कि रिजल्ट पहले लिखा हो और सेकंड पार्ट में कंडीशन लिखी हो। सेंटेंस दोनों ही तरीके से बिल्कुल सही होगा, यानी सेंटेंस में आपको दो क्लॉज मिलेंगे, एक कंडीशन का और एक रिजल्ट का। जब सेंटेंस में दो क्लॉज होते हैं तो उनको ज्वाइन करने के लिए कंजंक्शन का यूज़ किया जाता है। If you study hard you will pass the exam. अगर तुम पढ़ाई में मेहनत करते हो तो तुम एग्ज़ाम पास कर लोगे। अगर तुम, शर्त क्या है, कंडीशन क्या है, अगर तुम पढ़ाई में मेहनत करते हो तब रिजल्ट मिलेगा, you will pass the exam. अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, हमने पहले रिजल्ट लिख दिया, you will pass the exam if you study hard. बस आपको ध्यान ये रखना है कि जब कंजक्शन पहले होगा तो दूसरे क्लॉज को जोड़ने के लिए कॉमा यूज़ किया जाएगा, अगर कंजक्शन बीच में आ रहा है तब कॉमा यूज़ नहीं होगा। बस ये पॉइंट ध्यान रखिए, पंक्चुएशन मार्क को ध्यान में रखना होता है। कंडीशन क्लॉज को इफ क्लॉज बोल देते हैं और जो रिजल्ट वाला क्लॉज है उसे हम मेन क्लॉज बोलते हैं, क्योंकि वो अपने आप में एक इंडिपेंडेंट क्लॉज है। क्लॉज से रिलेटेड कोई अगर डाउट है कि क्लॉजेस क्या होते हैं, फ्रेजेस क्या होते हैं, तो उस पर ऑलरेडी एक वीडियो बनी हुई है, उसके बाद आपको कोई डाउट नहीं रहेगा क्लॉजेस और फ्रेजेस में। आप चाहें तो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब देखते हैं ज़ीरो Conditional Sentences क्या होते हैं। ये एक जनरल ट्रूथ की बात करते हैं और रियल सिचुएशन दिखाते हैं, यानी कि प्रेजेंट की ही कंडीशन होगी और रिजल्ट भी प्रेजेंट में होगा। तो कंडीशन यानी इफ क्लॉज कैसे बनेगा, इफ या व्हेन आप लगाएंगे, कंजक्शन कोई भी हो सकती है जो कंडीशन दिखाए।
प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के साथ, या सिंपल प्रेजेंट भी आप बोल सकते हैं। जब हम स्टेट दिखाते हैं तो उसे सिंपल प्रेजेंट बोल देते हैं। मेन क्लॉज भी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही होगा, दोनों प्रेजेंट में ही होंगे, यानी प्रेजेंट की कंडीशन और प्रेजेंट का रिजल्ट। टाइम लगा ही नहीं रिजल्ट आने में, जीरो Conditional sentence. एग्जाम्पल से आप समझ जाएंगे। If you heat the water it evaporates. अगर तुम पानी गर्म करते हो तो ये भाप बनता है। ये तो एक जनरल ट्रूथ वाली बात है। अब इस सेंटेंस को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि पहले रिजल्ट लिख दें और बाद में कंडीशन, यानी कि water evaporates if you heat it. Sentence दोनों ही तरीके से सही मीनिंग देगा, सेम मीनिंग देगा। क्लियर? लेते हैं अपना next example. When people smoke cigarettes their health suffers. जब लोग सिगरेट पीते हैं उनकी हेल्थ सफ़र करती है। यहाँ पे व्हेन का यूज़ आ गया, कोई भी कंजक्शन जो कंडीशन दिखाएगी वो यूज़ हो जाएगी। If you eat a lot, अगर तुम ज़्यादा खाते हो, ये कंडीशन है। यू पुट ऑन वेट, तो तुम वेट गेन करोगे, वेट तो बढ़ेगा ही, ये रिजल्ट है। She wears glasses when she reads. जब वो पढ़ती है तब ग्लासेस पहनती है, यानी चश्मे। कब पहनती है? जब वो पढ़ती है, ये कंडीशन है और बाद का result. If he comes ask him to go away. अगर वो आता है तो उसे चले जाने को कहो। If you want to go you may go. अगर तुम जाना चाहते हो तो जा सकते हो। When you get home call me. जब तुम घर पहुंच जाओ तो मुझे कॉल करना। ये सारे सेंटेंस इम्पेरेटिव सेंटेंस हैं। प्रेजेंट का रिजल्ट जब प्रेजेंट में ही मिल जाए, जीरो Conditional sentence. अब चलते हैं फर्स्ट Conditional sentence की ओर। अब ये क्या होता है? इससे पहले हमने देखा था जनरल ट्रूथ यानी रियल सिचुएशन। अब बात करेंगे रियल सिचुएशन ऑफ फ्यूचर की, जनरल ट्रूथ की बात नहीं होगी। इफ क्लॉज कैसे लगेगा? इफ के साथ प्रेजेंट इंडेफिनिट यानी सिंपल प्रेजेंट। अभी मैंने बताया जब हम स्टेट दिखाते हैं तब सिंपल प्रेजेंट बोला जाता है, है वही प्रेजेंट इंडेफिनिट या सिंपल प्रेजेंट सेम है। मेन क्लॉज में विल और बेयर इन्फिनेटिव लगाएंगे। देखिए विल एक मॉडल वर्ब है जो फ्यूचर दिखाने के लिए यूज़ होती है और उसके साथ हमेशा बेयर इन्फिनेटिव लगता है। सारी मॉडल वर्ब्स के साथ बेयर इन्फिनेटिव लगता है। अब विल की जगह मे, माइट, कैन, कुड या गोइंग टू मॉडल वर्ब्स भी यूज़ हो सकती हैं क्योंकि ये सारी ही वर्ब्स फ्यूचर दिखाने वाली हैं। क्लियर? अब लेते हैं एग्जाम्पल्स और करते हैं प्रैक्टिस। चलिए सेंटेंस देखते हैं कहाँ कंडीशन है और कहाँ रिजल्ट है। इफ़ यू स्टडी हार्ड, अगर तुम पढ़ाई में मेहनत करते हो, कंडीशन हो गई। You will pass the exam, ये रिजल्ट हो गया, तो तुम एग्जाम पास कर लोगे, जो फ्यूचर में मिल रहा है, यानी कि रियल सिचुएशन की बात हो रही है फ्यूचर की। If we don't leave soon, अगर हम जल्दी नहीं चलेंगे, we will miss our train, तो हम अपनी ट्रेन को मिस कर देंगे।
If you are late for office again, अगर तुम ऑफिस के लिए दोबारा लेट होते हो, you might lose your job, तब तुम अपनी नौकरी खो सकते हो। यहाँ पर फ्यूचर दिखाने के लिए माइट का यूज़ हुआ है। If I have time I will play tennis, अगर मुझे टाइम मिलता है तो मैं टेनिस खेलूँगा। Okay, if it rains tomorrow what will you do, अगर कल बारिश होती है तो तुम क्या करोगे। If you cook the dinner I will wash the dishes, अगर तुम खाना बना देते हो तो मैं बर्तन साफ कर दूंगा। एक कंडीशन, दूसरा result. If you don't come with me I am going to play without you, अगर तुम मेरे साथ नहीं आते हो तो मैं तुम्हारे बिना खेलने जा रहा हूँ या चला जाऊँगा। नेक्स्ट सेंटेंस ज़रा ध्यान से देखिए। If you do not wear jacket you will feel cold, अगर तुम जैकेट नहीं पहनते हो तो तुम्हें ठंड ही लगेगी। इस सेंटेंस को हम इफ नॉट ना लगाकर डायरेक्ट अनलेस लगाकर भी बना सकते हैं। Unless you wear jacket you will feel cold, जब तक आप जैकेट नहीं पहनेंगे आपको ठंड लगेगी। अनलेस का मतलब ही नॉट के साथ आता है, यानी कि इफ नॉट का मतलब ही अनलेस है, तो इस क्लॉज में फिर नॉट नहीं लगेगा। Unless we hurry we will be late for the show, अगर हम जल्दी नहीं करते हैं तो हम शो के लिए लेट हो जाएंगे। इसी तरीके से और भी कंजक्शंस हैं, जैसे अनटिल है, आफ्टर है, एज सुन एज है। Conditional sentences में बहुत सारे कंजक्शंस यूज़ होते हैं। अब अनटिल होता है टाइम दिखाने के लिए कि कितनी देर में आप पहुंचेंगे, कितनी देर में आप ये काम करेंगे। I won't call you until I arrive, जब तक मैं पहुंच नहीं जाता मैं तुम्हें कॉल नहीं करूंगा। After you arrive call me, आप जब पहुंच जाओ तो मुझे कॉल करना। As soon as you finish you can leave, जैसे ही आप समाप्त कर लेते हैं काम आप जा सकते हैं। तो ये था फर्स्ट कंडीशनल, प्रेजेंट में कंडीशन और फ्यूचर में रिजल्ट। अब आते हैं सेकंड Conditional सेंटेंस पे। अब कुछ भी रियल नहीं होगा, अब बात होगी अनरियल सिचुएशंस की, लेकिन कब की? प्रेजेंट की। जब अनरियल सिचुएशन प्रेजेंट की दिखाई जाए, यानी इमेजिनरी सिचुएशन, रियल की बात अब खत्म होगी जो ज़ीरो में और फर्स्ट में हमने कर ली। अब कैसे होगा ये देखते हैं। इफ क्लॉज में स्ट्रक्चर क्या रहेगा, बहुत सिंपल है। इफ के साथ पास्ट इंडेफिनिट या सिंपल पास्ट। मेन क्लॉज में वुड और बेयर इन्फिनेटिव। वुड एक मॉडल वर्ब है, उसके साथ हमेशा बेयर इन्फिनेटिव ही लगता है, या हो सकता है वुड भी और प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस जुड़ा हो। एग्जाम्पल देखिए, If I won the lottery I would buy a house. मैंने कहा ये सिचुएशन अनरियल होगी, इमेजिनरी होगी। अगर मैं लॉटरी जीतता तो मैं घर खरीद लेता, यानी प्रेजेंट में घर खरीद लेता, लेकिन ना जीती ना खरीदा। If I spoke French I would be living in Paris. अगर मैं फ्रेंच बोलता तो पेरिस में रह रहा होता। ना मैं फ्रेंच बोलता हूँ और ना ही पेरिस में रह रहा हूँ। ये एक इमेजिनरी सिचुएशन है, रियलिटी से इसका कोई वास्ता नहीं है। Next, if I had an exam tomorrow, अगर कल मेरा एग्ज़ाम होता, आने वाले कल की बात हो रही है, I would be revising now, तो इस समय मैं रिवाइज कर रहा होता, गेम नहीं खेल रहा होता। If it rained you would get wet, अगर बारिश होती तो तुम भीग जाते। वो तो अच्छा है कि बारिश हुई नहीं, तुम बच गए भीगने से, लेकिन होती तो तुम भीग जाते। काल्पनिक घटना की बात हो रही है। If I were taller I would join army, अगर मैं थोड़ा लंबा होता तो आर्मी ज्वाइन करता। अगर वो टॉलर होता तब आर्मी ज्वाइन करता ना, काल्पनिक सिचुएशन है। If I were a bird I would fly, अगर मैं एक पक्षी होता तो मैं उड़ता। पक्षी हूँ थोड़े ना, इमेजिनरी सिचुएशन। अब देखते हैं थर्ड Conditional सेंटेंस में क्या होता है। अब इसमें अनरियल सिचुएशन तो दिखाते हैं, लेकिन अब प्रेजेंट की नहीं, अब दिखाएँगे हम पास्ट की। पूरी हाइपोथेटिकल सिचुएशन, यानी कि पूरी काल्पनिक कहानी। If clause कैसे बनेगा और मेन क्लॉज कैसे बनेगा, बहुत सिंपल इनको समझना। इफ़ के साथ past perfect tense यूज़ होगा और मेन क्लॉज में वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। वुड के सारे यूजेस हम वुड वाली वीडियो में ऑलरेडी सीख चुके हैं। एग्जाम्पल्स देखिए। If you had studied you would have pass the exam, अगर तुमने पढ़ाई की होती तो तुमने एग्ज़ाम पास कर लिया होता। पास्ट की कंडीशन, पास्ट का रिजल्ट, यानी कि third conditional sentence. If he had left the house at ten he would have been on time for the interview, अगर वो दस बजे घर से निकल गया होता तो वो इंटरव्यू के लिए टाइम पर होता। हैड लेफ्ट यानी कि जो हमारा इफ क्लॉज है वो पास्ट परफेक्ट में, और जो रिजल्ट वाला क्लॉज है वो वुड हैव के साथ third form been. If I had known you were coming I would have cooked the food, अगर मुझे पता होता कि आप लोग आ रहे हैं तो मैं खाना बना लेता। यानी पास्ट की ही कंडीशन और पास्ट का ही रिजल्ट जो वहीं ख़त्म हो गया, प्रेजेंट तक आया ही नहीं। ये होता है थर्ड Conditional सेंटेंस।
If clause को हम पास्ट परफेक्ट में बनाते हैं और मेन क्लॉज को वुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि पास्ट पार्टिसिपल लगाकर बनाते हैं। ये इसका रूल है, स्ट्रक्चर है। अब देखते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, इन्वर्जन। इन्वर्जन में क्या करते हैं, वर्ब की जगह बदल देते हैं। If you study hard you will pass the exam. इस सेंटेंस को हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं और मीनिंग बिल्कुल सेम रहेगा। कैसे लिखेंगे? इफ़ को क्रॉस कर देंगे और शुड से सेंटेंस स्टार्ट करेंगे। शुड यू स्टडी हार्ड, बाकी सारा सेंटेंस सेम रहेगा। शुड से स्टार्ट होगा, कोई क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं, सेम मीनिंग है। If I were a bird I would fly. अब इसमें क्या करेंगे, इफ़ को क्रॉस कर देंगे, वर को ले आएंगे सब्जेक्ट से पहले, वर को ले आइए बाहर। Were I a bird I would fly. ये भी कोई क्वेश्चन फॉर्म नहीं है, वर्ब का इन्वर्जन है और Conditional sentence है। नेक्स्ट देखिए थर्ड कंडीशनल में, if you had studied you would have been pass the exam. यहाँ भी इफ़ को कर दीजिए क्रॉस, हैड को ले आइए बाहर, हैड यू स्टडीड, बाकी सारा सेंटेंस सेम है। इस तरीके से वर्ब का इन्वर्जन हो जाता है, यानी वर्ब की जगह बदल जाती है। क्लियर? ये सारे ही सेंटेंस बिल्कुल करेक्ट है। एग्जाम में आपको दिखाई दे तो आप, आप पहचान लेंगे कि ये सेंटेंस हमारा विदाउट एरर है। अब क्विक रिकैप करते हैं जल्दी से, जो हमने सीखा उसको एक जगह इकट्ठा करके देखते हैं। Zero, first conditional, second conditional, third conditional. इसमें हम एक सेंटेंस लेंगे, उसको सारे कंडीशनल में चेंज करेंगे। I answer if he calls me. अगर वो मुझे कॉल करता है तो मैं आंसर देती हूँ। प्रेजेंट की कंडीशन, प्रेजेंट का result. I answer if he calls me. अगर वो मुझे कॉल करता है तो मैं आंसर दूंगी। I would answer if he called me. अगर वो मुझे कॉल करता तो मैं आंसर दे देती। अब थर्ड कंडीशनल में देखिए, I would have answered if he had called me. अगर उसने मुझे कॉल किया होता तो मैंने आंसर दे दिया होता। अब ज़रा ध्यान से देखिए मैं हिंदी में क्या लिख रही हूँ। ज़ीरो कंडीशनल, अगर ऐसा होता है तो वैसा होता है, यानी प्रेजेंट की कंडीशन, प्रेजेंट का रिजल्ट। फर्स्ट कंडीशनल में अगर ऐसा होता है तो वैसा होगा, यानी प्रेजेंट की कंडीशन, फ्यूचर का रिजल्ट। सेकंड कंडीशनल में अगर ऐसा होता तो वैसा हो जाता, पास्ट की कंडीशन, प्रेजेंट का रिजल्ट। थर्ड कंडीशनल, अगर ऐसा हुआ होता तो वैसा हो गया होता, पास्ट की कंडीशन, पास्ट का रिजल्ट। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। अब ज़रा सारे स्ट्रक्चर को हम एक जगह रखते हैं ताकि कोई भी डाउट नहीं रहे। देखिए कंडीशन और एक तरफ रिजल्ट। ज़ीरो कंडीशन में हम क्या करते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट और रिजल्ट भी हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट में होता है। फर्स्ट कंडीशनल में कंडीशन हमारी प्रेजेंट इंडेफिनिट में होती है और रिजल्ट विल के साथ होता है।
सेकंड कंडीशनल में पास्ट इंडेफिनिट में कंडीशन होती है और रिजल्ट वुड के साथ होता है। थर्ड कंडीशनल में कंडीशन पास्ट परफेक्ट में होती है और result would have plus V three के साथ होता है। ये सारा स्ट्रक्चर हमने एक साथ लिख दिया है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और एक क्विक रिमाइंडर के साथ इसको कभी भी देखकर याद कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अभी तक आप वीडियो पर टिके हुए हैं तो thank you so much guys, thank you so much for watching the video. Next video में हम सीखने वाले हैं mixed conditional sentences. Keep smiling, keep practicing. जय हिंद।